तो हम कहाँ थे? मेरी फर्म के अंदर दस हजार रुपए चाहिए और मैंने रोज को बोला टेन परसेंट लिया फटाफट। तो रोज घर गई, कितना लेकर आएगी? रोज कहेगी घर पे जाके दस हजार रुपए हमारी फर्म में लगने हैं, मुझे टेन परसेंट देना है। इसी घर वाले वाला किसका किसका टेन परसेंट? तो ऑब्वियसली वो क्या कहेगी, फर्म में जो लगा है उसका टेन परसेंट, फर्म में जो लगाना है तो हजार रुपए है ना। दूसरी चीज, मैंने रोज की ही फ्रेंड दिशा को बोला, मैंने कहा दिशा तुम्हारे घर में जो पैसे रखे हुए हैं उसका टेन परसेंट ले आओ। अब दिशा गई, दिशा कह रही मेरे घर में कितने पैसे रखे हैं, मेरे घर में पचास हजार रुपए रखे हैं, तो मैं उसका टेन परसेंट लेके आ रही हूँ, पांच हजार। तो समझ आया? एक पे मैंने बोला one tenth from X, one tenth जो है इसने अपने शेयर से दिया, तो इसका मतलब वन टेंथ किसका, फर्म, पूरी फर्म में अगर दस हिस्से हैं उसमें से इसने एक हिस्सा दिया, मतलब टेन परसेंट, फर्म का टेन परसेंट इसने दिया। तो ये वन बाय टेन इंडिकेट क्या कर रहा है, फर्म में टोटल जो हिस्से हैं उसका वन बाय टेन। फर्म में टोटल हिस्से कितने होते हैं, फर्म का टोटल पता है क्या होता है, फर्म का टोटल होता है वन या फिर हंड्रेड परसेंट। फर्म का टोटल क्या होता है, वन या फिर hundred percent. Hundred percent is equal to one. तो अगर हम किसी से बोल रहे हैं कि भाई अपने शेयर फ्रॉम और, फ्रॉम और ऑफ का डिफरेंस आ रहा है, हम किसी से बोल रहे हैं कि भाई give this from your share, तो वो क्या देगा, वो उतना शेयर निकाल कर दे देगा। और हम बोलेंगे give this of your share, तो वो अपने शेयर की कैलकुलेशन करेगा पहले। ठीक है, इस पे कोई डाउट है तो पूछ लो।
Yes sir.
हाँ जी, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें तो न्यू शेयर निकालना है, और न्यू शेयर तो हमें पता है कैसे निकालते हैं। एक्स का न्यू शेयर क्या होगा, न्यू शेयर कैसे निकलता है, ओल्ड में से गेन ऐड करते हैं और सैक्रिफाइस लेस करते हैं। या तो गेन होता है या सैक्रिफाइस होता है, दोनों में से एक ही चीज होती है। तो एक्स का ओल्ड शेयर क्या था, एक्स का old share was three by six, right, it was three by six. ठीक है, इसमें से इसको गेन तो कुछ हुआ नहीं, सैक्रिफाइस कितना हुआ, वन बाय टेन, इसने सरेंडर कर दिया। ठीक है, वाई, वाई का ओल्ड शेयर था टू बाय सिक्स, इसको भी गेन कुछ नहीं हुआ, इसने सैक्रिफाइस कितना करा, टू बाय सिक्सटी। ठीक है, और जेड, जेड का ओल्ड शेयर कितना था, वन बाय सिक्स, इसको गेन हुआ है। ये जो वन बाय टेन एक्स से मिला इसको और टू बाय सिक्सटी इसको वाई से मिल गया। तो अब जरा, जरा इनका नया शेयर निकालते हैं, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा thirty five three fifteen minus three, this will be twelve by thirty. ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्सटी, तो that will be ten to twenty minus two, eighteen by sixty.
Then ये आ जाएगा sixty, that will be ten plus six plus two, that will also be eighteen by sixty. ठीक है, अब देखिए इनके डिनोमिनेटर सिक्सटी सिक्सटी, इसका थर्टी है, तो इसको भी सिक्सटी में कन्वर्ट कर लो, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड, ट्वेंटी फोर बाय सिक्सटी। ठीक है, अब इनके रेशियोज क्या बन गए? रेशियोज बन गए twenty four is to eighteen is to eighteen. अब ये सही है गलत है इसका पता चलेगा जब आप इसका टोटल करोगे। चौबीस और अट्ठारह कितना होता है? फोर्टी टू, फोर्टी टू और एटीन that is sixty, तो इनका टोटल सिक्सटी आ रहा है, तो मतलब इनका रेशियो बिल्कुल ठीक है। डिनोमिनेटर से मैच कर गया ना, अगर डिनोमिनेटर की इक्वल आ जाता है इनका सम तो ये सही है। अब देखिए new share, new profit sharing ratio जो है that is twenty four, eighteen and eighteen. इसको हम और छोटा कर सकते हैं, कैसे? इनमें कॉमन फैक्टर जो है, कॉमन सब में कॉमन क्या आ रहा है? सिक्स कॉमन आ रहा है, तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा eighteen. This is your new profit sharing ratio. कोई डाउट है तो पूछ लो। अगर इसी क्वेश्चन में कोई आपसे पूछ ले बेटा गेनिंग रेशियो या सैक्रिफाइसिंग रेशियो बताओ, तो कौन सा रेशियो निकलने वाला है? इसमें कौन सा रेशियो निकाल सकते हो आप? इसमें आप निकाल सकते हो सैक्रिफाइसिंग रेशियो। गेनिंग तो निकलेगा ही नहीं क्योंकि गेन किसको हो रहा है? एक ही बंदे को, that is Z. तो एक्स और वाई का सैक्रिफाइसिंग रेशियो क्या होगा? एक्स को कितना सैक्रिफाइस हुआ है? वन बाय टेन, वाई को कितना सैक्रिफाइस हुआ है? टू बाय सिक्सटी। जरा दोनों के डिनोमिनेटर सेम कर दो, तो ये हो जाएगा सिक्स बाय सिक्सटी और टू बाय सिक्सटी, तो रेशियो क्या बन गया? सिक्स इज टू टू। इसको फिर और छोटा कर दो, that will be three is to one. ये सैक्रिफाइसिंग रेशियो आ जाएगा। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपने फटाफट। X Y Z are partners in two to one, X sacrificed one third of his share to Y, calculate new profit sharing ratio. जल्दी करिए। हाँ जी, इस क्वेश्चन में क्या होगा? एक्स का हम सैक्रिफाइस निकालेंगे। एक्स का सैक्रिफाइस क्या होगा? That is one third of his share. अब उसके शेयर का वन थर्ड क्या होगा? One third of X share. अब वन थर्ड एक्स का शेयर कितना है? Two by five. Two by five का वन थर्ड कितना हुआ? टू बाय फिफ्टीन। ये इसका सैक्रिफाइस हो गया, बस काम खत्म। ठीक है, न्यू शेयर
सर मल्टीप्लाई होगा। अच्छा हाँ ठीक है।
obviously, obviously one third of his share, उसके शेयर का प्रेपोजिशन, बेटा प्रेपोजिशन याद करो। एक्स न्यू शेयर कैसे निकलेगा? थ्री बाय सिक्स, वाई का था old share, uh, sorry ये कितना था? Two by five, two by five है ना, टू बाय फाइव, इसका भी था टू बाय फाइव, जेड का था वन बाय फाइव, यही शेयर था। एक्स के शेयर से घटा दो और वाई के शेयर में ऐड कर दो टू बाय फिफ्टीन, बस यही हुआ है change. Six minus two by fifteen that is four by fifteen, ये हो जाएगा three to six plus two by fifteen that is eight by fifteen and this is one by five. सबके डिनोमिनेटर फिफ्टीन है तो इसका भी फिफ्टीन कर दो, तो हो जाएगा three by fifteen. Ratio will be four, eight और थ्री। ये रेशियो सही है, जरा टोटल करना, आठ चार बारह तीन पंद्रह, पंद्रह आ रहा है। ये this is the new ratio. इसमें सैक्रिफाइसिंग और गेनिंग रेशियो नहीं बन सकते क्योंकि उसके लिए दो लोगों का होना जरूरी है, है ना। एक को सैक्रिफाइस हो रहा है, एक को गेन हो रहा है, रेशियो बन ही नहीं सकते। कोई डाउट है तो पूछ लो। सॉल्व दिस को पास, इसको साथ साथ लिखते रहो। Chinki, Minki and Pinky are partners in one by ten, या ऐसा करते रेशियो सही सा रेशियो देता हूँ, four three two. Pinky sacrificed, sacrificed one fourth, एक minute sorry, one tenth from her share to Chinki. Minki sacrificed one eighth of her share to Chinki. Calculate new profit sharing ratio and दो लोगों को सैक्रिफाइस हो रहा है तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो भी आपको निकालना है। जल्दी निकालिए, वन मार्क क्वेश्चन है। चेक करिए सैक्रिफाइसेस ये आ रहे हैं, पिंकी का सैक्रिफाइस और मिंकी का सैक्रिफाइस ये आ गया। तो मिंकी और पिंकी दोनों ने सैक्रिफाइस कितना करा? मिंकी ने करा थ्री बाई सेवेंटी टू और पिंकी ने करा वन बाई टेन। तो दोनों के डिनोमिनेटर जब हम सेम करेंगे दोनों में कॉमन क्या आता है? कॉमन आई थिंक आएगा थ्री सिक्सटी, नहीं क्या आएगा फाइव टू टेन, हाँ थ्री सिक्सटी कॉमन आएगा आई थिंक। तो इसको थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई, थर्टी सिक्स से डिवाइड कर दो, इसको फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव से डिवाइड कर दो, तो आ जाएगा fifteen by three sixty और thirty six by three sixty एक बार देख लेना। तो रेशियो बन गया fifteen is to thirty six ये इनका सैक्रिफाइसिंग रेशियो आ गया, ये और डिनोमिनेट हो सकता है फाइव इज़ टू नाइन में। तो फाइव इज़ टू नाइन ये जो आ गया, इनका सैक्रिफाइसिंग रेशियो आ गया। अब न्यू शेयर निकालने के लिए न्यू शेयर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? चिंकी, मिंकी और पिंकी, इनका शेयर था four by nine old share three by nine और टू बाय नाइन। इसको तो गेन हुआ, इसको फिफ्टीन बाय थ्री सिक्सटी और thirty six by three sixty मिला, ठीक है? आप वन बाय टेन और थ्री बाय सेवेंटी टू भी कर सकते हो, वही कर लेते हैं। वन बाय टेन और थ्री बाय सेवेंटी टू मिला है। इसके पास से कितना गया? थ्री बाय सेवेंटी टू गया, इसके पास से वन बाय टेन गया। ठीक है, जरा देखें इनका कितना आएगा, नाइन, टेन और सेवेंटी टू का एलसीएम क्या आएगा? That will be nine five thirty six five, then nine, then four, five two ज़ा टेन नाइन, हाँ थ्री सिक्सटी ही आएगा इनका एलसीएम, थ्री सिक्सटी, तो ये आ जाएगा फोर्टी, वन सिक्सटी, ये आ जाएगा थर्टी सिक्स और ये आ जाएगा फिफ्टीन। अजीब सा रेशो बन गया ये, देखो सेवेंटी टू और नाइन में सेवेंटी टू आ जाएगा एलसीएम, एट थ्री ज़ा twenty four minus three, then यहाँ आ जाएगा नाइन और टेन का एलसीएम नाइन्टी होता है, तो ये आ जाएगा twenty minus nine, eleven by ninety, twenty one by seventy two and one sixty, one ninety six plus five, two hundred one, two hundred and eleven by three sixty. अब सबके डिनोमिनेटर को थ्री सिक्सटी में कन्वर्ट कर दो, कितना आ जाएगा ये? ये हो जाएगा one zero five by three sixty और ये आ जाएगा forty four by three sixty. इनका रेशियो क्या बन गया? दो सौ ग्यारह, एक सौ पाँच और चवालीस, two one one, one zero five और फोर्टी फोर। जरा टोटल कर लेना, इसका टोटल जो है थ्री सिक्सटी आ जाएगा। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो, ठीक है। सॉल्यूशन इसका नोट डाउन कर लो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, कोई डाउट है तो पूछ लो। बाकी सबको ईद मुबारक 2021 की।
Done sir.
कोई डाउट नहीं है? चलें अब।
सर गुडविल वाले क्वेश्चंस।